हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने Collegebook चैनल पर। तो आज के वीडियो का टॉपिक है हमारा रेक्टिलीनियर rectilinear motion, यानी कि एक सरल रेखीय गति होगी। उस सरल रेखीय गति के अंदर हमें बताना है उसकी velocity और उसका acceleration. कि आपके पास क्या है, एक पार्टिकल है, वो पार्टिकल जो है एक स्ट्रेट लाइन के अंदर यानी कि रेक्टिलीनियरली मोशन करता है, स्ट्रेट लाइन में मोशन करता है। जब वो पार्टिकल स्ट्रेट लाइन के अंदर मोशन करता है तो उसमें उसकी velocity आपको फाइंड करनी है और दूसरा उसका acceleration फाइंड करना है। ये जो टॉपिक है ये आपके bsc 3rd year की Dynamics की जो बुक है उससे रिलेटेड है, Unit-1 जो है उसी का टॉपिक है। तो आपके एग्जाम के बेस पे ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि जो आपकी Dynamics है उसकी जो फर्स्ट यूनिट है उसका पूरा का पूरे जो आर्टिकल हम आगे देखेंगे उन सारे आर्टिकल इसी टॉपिक पर डिपेंड करेंगे, क्योंकि शुरुआत हम velocity और acceleration निकालने की यहीं से करते हैं। तो ये आपके एग्जाम के बेस पे मोस्ट इम्पोर्टेंट है, तो इसको आप अच्छे से पढ़ना। अगर ये आपको इजीली समझ में आ जाएगा तो आगे जितने भी हम प्लेन के अंदर मोशन कराएंगे वो आपको इजीली समझ में आ जाएंगे। तो इसको अच्छे से ध्यान से समझना और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, तभी आप समझ पाओगे कि उसकी velocity और उसका acceleration जो है हम इजीली कैसे फाइंड कर सकते हैं। तो देखो, सरल रेखीय गति वेग, उस सरल रेखीय गति के अंदर आपको निकालना वेग एंड त्वरण, यानी कि rectilinear motion. अब देखो rectilinear motion क्या होता है कि आपके पास एक लाइन है ओ एक्स, ओ एक्स, तो यहाँ ओ एक्स एक रेखा है, हमारे पास एक लाइन है। अब जो आपका पार्टिकल है वो पार्टिकल इस ओ एक्स रेखा के अनुदिश या इसके अलोन या इसके डायरेक्शन के अंदर मोशन करेगा। कहने का मतलब पहला यही है कि जो आपकी एक लाइन है ओ एक्स, उस पर जो आपका पार्टिकल होगा वो पार्टिकल इस ओ एक्स के अनुदिश या फिर इसके अलोन या फिर इसकी डायरेक्शन में ओ से एक्स की तरफ मोशन करेगा। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे हमने एक पार्टिकल ले लिया। अब वो जो पार्टिकल है आपका या जो कण है वो कण टी टाइम पर हमने मान लिया लेट की जो आपका पार्टिकल है वो टी टाइम पर इस पी पॉइंट के ऊपर है, ये हमने अज्यूम कर लिया इसकी velocity acceleration निकालने के लिए अज्यूम करके चल रहे हैं। तो आपके जो पार्टिकल है वो कण है, टी टाइम पर पार्टिकल पी पोजीशन पे है। जैसे ही पार्टिकल को टाइम मिला टी प्लस डेल टी, तो जैसे ही इसको टाइम मिला T plus del T, particle ने क्या किया, अपनी पोजीशन चेंज करी और जो पार्टिकल था एक्स्ट्रा टाइम लेकर पार्टिकल कहाँ पहुंच गया, क्यू पॉइंट पर आ गया। यानी कि जब पार्टिकल के पास टाइम टी था तो पार्टिकल इस पी पोजीशन पे था और जो पार्टिकल है वो मोशन कर रहा है इस ओ एक्स की डायरेक्शन में, ये चीज ध्यान रखना, यानी कि यहाँ इसकी डायरेक्शन क्या है, ओ एक्स। तो टी टाइम पर जो पार्टिकल था टी टाइम पर पी पोजीशन पे था, जैसे ही आपके पार्टिकल को टाइम मिला एक्स्ट्रा यानी T plus del T time मिला, जैसे ही उसको T plus del T time मिला पार्टिकल ने क्या किया, पी पोजीशन को चेंज किया, वहां से गति करना शुरू किया और एंड में कहाँ पहुंच गया, एक क्यू पॉइंट पे पहुंच गया, यानी कि टी टाइम से उसने कितना डिस्टेंस कवर कर ली पी से क्यू। तो पार्टिकल पी से कहाँ पहुंच गया, क्यू पोजीशन पे। इस कंडीशन में देखो हम क्या मान के चल रहे हैं, अज्यूम कर रहे हैं कि जब पार्टिकल पी पोजीशन पे था तो ओ से पी के बीच की डिस्टेंस हमने क्या ले ली, एक्स ले ली, यानी कि पी से टी टाइम ओ से पी के बीच की डिस्टेंस के आगे हमारे पास एक्स। जैसे ही उसको टाइम चेंज किया, टाइम एक्स्ट्रा मिला, उसने अपनी पोजीशन चेंज कर ली। पोजीशन चेंज करते ही तो डिस्टेंस पहले थी कितनी, एक्स, तो यहाँ से जब ये इस पे गया तो ये डिस्टेंस क्या आ गई हमारी, डेल एक्स, यानी कि टोटल डिस्टेंस आ गई आपके पास। यहाँ ओ से क्यू के बीच की डिस्टेंस कितनी आ गई, एक्स प्लस डेल एक्स। यहाँ से यहाँ तक का टाइम था उसके पास क्या, टी। जैसे ही उसको टाइम क्या मिला, T plus del T, T plus del T time मिला, पार्टिकल ने अपनी पोजीशन चेंज कर ली किससे, पी से क्यू पर। तो देखो ओ से पी की डिस्टेंस हमने अज्यूम करी थी एक्स, तो ओ से क्यू की डिस्टेंस कितनी आ गई, एक्स प्लस डेल एक्स। और यहाँ से टाइम कितना था, टी, टी टाइम पे वो पी पोजीशन पे था, जैसे ही time T plus del T हुआ वो क्यू पोजीशन पे पहुंच गया। अब देखो यहाँ हमें निकालनी है क्या, velocity और acceleration. Velocity और acceleration निकालने के लिए हमें velocity निकालने के लिए यानी कि जो आपका वेग है, वेग निकालने के लिए आपको क्या चाहिए, विस्थापन यानी Displacement. तो Displacement क्या होता है, स्थिति में परिवर्तन। जो पार्टिकल है, पार्टिकल की पोजीशन में जो चेंज आता है उसकी जो दर है या वो क्या कहलाएगी आपकी Displacement. स्थिति में परिवर्तन ही क्या कहलाता है, विस्थापन। तो स्थिति में परिवर्तन क्या आया, उसकी पोजीशन में चेंजमेंट कितना आया। पहले पार्टिकल था पी पॉइंट पे, जैसे ही उसको टाइम मिला वो पार्टिकल कहाँ पहुंच गया, क्यू पॉइंट पे, यानी कि उसने कितना चेंज किया, पी से क्यू के बीच का। तो पी से क्यू के बीच में पोजीशन चेंज हुई, तो यहाँ पे इतना क्या आ गया, पी क्यू क्या आ गया उसका Displacement. अब देखो पी क्यू निकालने के लिए हमारे पास टोटल क्या दे रखा है, ओ से क्यू कितना है, X plus del X, O P कितना है एक्स, तो हम पी क्यू की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो देखो पी क्यू जो Displacement है आपका, डायरेक्शन लगा लो इधर, क्योंकि पी क्यू की इसी डायरेक्शन में गया, तो विस्थापन कितना आ गया आपके पास, विस्थापन हो जाएगा O Q minus O P. तो ओ क्यू कितना है, एक्स प्लस, टोटल उसने कितनी डिस्टेंस कवर करी, एक्स प्लस डेल एक्स, तो टोटल डिस्टेंस थी एक्स प्लस डेल एक्स, और O Q, O Q distance कितनी थी, एक्स, तो कितना आ जाएगा माइनस का एक्स, एक्स से एक्स कैंसिल आउट, हमारे पास पी क्यू जो Displacement है वो कितना आ गया आपका डेल एक्स। यानी कि हम कह सकते हैं क्या, यहाँ पर हम बोलेंगे कि जो पार्टिकल था उस पार्टिकल ने कितना Displacement है, कितना विस्थापन किया, डेल एक्स। तो अब इस डेल एक्स का यूज करके हम क्या निकाल सकते हैं, उसकी velocity और acceleration, क्योंकि velocity हम तभी फाइंड कर सकते हैं जब हमारे पास क्या हो, Displacement हो, विस्थापन हो। तो विस्थापन में जो परिवर्तन होगा वो क्या हो जाएगी, उसकी velocity, और velocity में जो परिवर्तन होगा वो हो जाएगा acceleration. तो यहाँ पर हमारे पास क्या आ गया, Displacement. तो पी क्यू बराबर कितना आ गया, Displacement डेल एक्स। तो ये डेल एक्स आ गया किस पर, टाइम डेल टी, टाइम क्या था, डेल टी टाइम पर। तो डेल टी टाइम पर Displacement कितना आया, डेल एक्स। अब आपको इसका निकालना है क्या, velocity. तो velocity क्या हो जाएगी, किसी पॉइंट की, किसी पॉइंट की velocity क्या हो जाएगी, टाइम डेल टी टाइम पर। तो देखो डेल टी, डेल टी समय पर बिंदु या किसी पॉइंट की velocity, पॉइंट की वेग या velocity, जिसको हमने क्या नाम दे देते हैं, v। तो v क्या हो जाएगा, अब देखो v क्या होता है, limit del t tends to zero, विस्थापन में परिवर्तन डेल टी समय पर विस्थापन में परिवर्तन, या विस्थापन की दर लगा लो, विस्थापन की दर या विस्थापन में परिवर्तन डिवाइड बाई उस समय से डेल टी समय में क्या हो जाएगा, डेल टी टाइम पर चेंज ऑफ रेट, Displacement की जो दर है उसकी जो रेट, रेट है वो क्या हो जाएगी, डिवाइड बाई डेल टी, यानी कि डेल टी टाइम पर, डेल टी समय में, डेल टी टाइम तो क्या हुआ डेल टी, और उसकी जो रेट है, रेट ऑफ Displacement चेंज, यानी कि उसकी दर में परिवर्तन या उसकी दर लगा लो। तो डेल टी टाइम पर Displacement की जो रेट है उसको हम डिवाइड कर दें किससे, टाइम से। अगर उसको हम टाइम से डिवाइड कर देते हैं उस टाइम से, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, उसकी velocity, उसका वेग आ जाएगा। अब देखो डेल टी टाइम पर Displacement कितना है, डेल एक्स। उस डेल एक्स के अंदर अगर हम डिवाइड कर दें किसका, उस टाइम का, तो हमारे पास क्या आ जाएगा यहाँ पर, velocity. तो v क्या आ जाएगा आपका, v बराबर आ जाएगा limit del t tends to क्या, जीरो, Displacement कितना है यहाँ पर डेल एक्स, और डिवाइड करना है उसके टाइम से। यहाँ से हमारे पास v क्या आ गया, v जब डेल पर हम लिमिट लगाएंगे del t tends to zero, तो डेल किस में चेंज होता है, d में, तो ये आ जाएगा d x upon d t. तो आपके पास x डॉट आ गया। तो यहाँ से जब एक rectilinear motion, rectilinear motion या एक स्ट्रेट लाइन में गति करता है कोई पार्टिकल, उस पार्टिकल की वेग कितना आ गया, उस पार्टिकल की velocity आपके पास कितना आ गई, x डॉट लिख दो या फिर d x upon d t. तो यहाँ पे वेग हमने फाइंड कर लिया। अब दूसरी चीज़ देखो, वेग फाइंड हो गया, वेग से, वेग का यूज करके हम इसका acceleration भी निकाल सकते हैं। लेकिन एक Rectilinear Motion या एक स्ट्रेट लाइन में पार्टिकल अगर गति करता है तो उसमें क्या है, सेम टाइम में या सेम समय अंतराल के अंदर वो जो है अपनी दर चेंज नहीं कर रहा है, यानी कि हर टाइम पर सेम इंटरवल कवर कर रहा है वो पार्टिकल, तो उस कंडीशन में उसकी एवरेज velocity और उसकी universal velocity, uniform velocity, sorry uniform velocity और एवरेज velocity क्या होगी, सेम ही होगी दोनों, अगर सेम टाइम में सेम डिस्टेंस कवर कर सकता है, यानी कि सेम टाइम अंतर या सेम इंटरवल के सेम इंटरवल में सेम ही डिस्टेंस अगर वो कवर कर रहा है, यानी कि हर एक मिनट के अंदर हर मिनट में सेम ही इंटरवल अगर वो कवर कर रहा है, तो उसकी यूनिफॉर्म velocity और उसकी जो एवरेज velocity यानी औसत वेग और औसत वेग और उसकी जो यूनि, यूनिफॉर्म velocity, यूनिफॉर्म जो वेग है वो क्या हो जाएगा, इक्वल ही रहेगा। दूसरी चीज़, यदि किसी Rectilinear Motion के अंदर जो पार्टिकल है उस पार्टिकल की डायरेक्शन भी सेम हो, उस पार्टिकल का मैग्नीट्यूड भी कॉन्स्ट सेम ही, इसमें देखो इसमें मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों हमें पता लगती है, क्योंकि इसकी मैग्नीट्यूड क्या है, velocity हमें पता लग गई, इसका मैग्नीट्यूड यहाँ फाइंड कर सकते हैं, इसकी डायरेक्शन, क्योंकि पार्टिकल इधर से कहाँ जा रहा है, इसमें, तो वेग तो क्या हो जाएगा, एक वेक्टर वैल्यू हो गई, ये एक सदिश राशि हो जाएगी वेग, ठीक है। दूसरी चीज, यदि पार्टिकल मूव कर रहा है, उस पार्टिकल की डायरेक्शन भी क्या हो, कांस्टेंट हो, और उस पार्टिकल का मैग्नीट्यूड यानी परिमाण भी क्या हो, कांस्टेंट हो, तो उस कंडीशन में उसका वेग भी क्या आएगा, कांस्टेंट आएगा, है ना। अगर डायरेक्शन कांस्टेंट है, मैग्नीट्यूड कांस्टेंट है, तो उसका वेग भी क्या होगा, कांस्टेंट होगा। यदि डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों ही चेंज हो रहे हैं तो उसका वेग भी क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा, यानी कि परिवर्तित हो जाएगा। अब वेग निकाल लिया हमने, अब वेग का यूज करके हम क्या निकालेंगे, velocity, सॉरी acceleration, त्वरण निकालेंगे। अब देखो वेग निकाला, अब इसी तरह हम क्या अज्यूम कर लेते हैं, हम अज्यूम कर लेते हैं कि टी टाइम, टी और T plus del T time पे वेग ले लिया v and v plus del v। क्या हो जाएगा कि सेम ही टाइम पर आप मान लेते हैं कि जो हमारा पार्टिकल है, ये तो था Displacement, यहाँ से हमने क्या निकाल दिया v, तो v बराबर आ गया आपका dx upon D T, जो कि क्या है x डॉट। ये तो था वेग। अब हमें इसका क्या निकालना है, त्वरण, acceleration. त्वरण क्या हो जाएगा, तो देखो मान कहते हैं t and t plus del t time, del t time पर या डेल टी समय में वेग या velocity क्या हो जाएगी, वो ले ली हमने v and v plus del v। Assume हमने क्या किया कि t plus t and t plus del t time पे वेग कितना ले लिया v and v plus del v, तो इसका acceleration क्या हो जाएगा, तो उसका acceleration या फिर त्वरण जिसको हम f से लिख रहे हैं, f क्या होगा, F क्या होता है, F बराबर क्या हो जाएगा आपका limit del T tends to zero. ये क्या होता है, डेल टी समय में वेग में परिवर्तन। तो डेल टी समय पर, डेल टी टाइम में उसकी velocity की दर में जो परिवर्तन है, डेल, द, उसकी जो रेट में चेंज आया, तो डेल टी समय में वेग में परिवर्तन डिवाइड बाई उस टाइम से, तो क्या हो जाएगी इसकी acceleration, acceleration हो जाएगा change in velocity in time T, velocity change in time T, time del T time में, यानी कि डेल टी टाइम में velocity के में जो चेंजमेंट आया वो डिवाइड बाई और किस टाइम के अंदर आया, टाइम डेल टी। ठीक है, तो एफ बराबर आ गया आपके पास limit del T tends to zero. अब देखो डेल टी समय में वेग में कितना परिवर्तन आया, टी टाइम पर कितना था v plus del v, sorry T time पे वेग कितना है v, और टी प्लस डेल टी पे कितना है प्लस डेल वी, और ओनली क्या निकालना है डेल टी टाइम पर क्या है, कितना चेंज आया। तो अगर हम इसमें से इसको माइनस कर दें तो डेल टी टाइम पे आपको निकालना हो तो ये क्या आ जाएगा v plus del v minus का v, v से v cancel out, यानी कि डेल टी टाइम में वेग में परिवर्तन कितना आया डेल वी, डेल वी आ गया। तो यहाँ पर हम रख देंगे क्या डेल वी, तो डेल वी अपॉन में कितना आ जाएगा डेल टी। इस पर हमने लिमिट लगाई तो एफ बराबर कितना आपका लिमिट की वजह से हो जाएगा D V upon D T. ये आ गया आपका acceleration. अब देखो यहाँ पर हम इसको दूसरे पैटर्न से लिख सकते हैं क्या, कि हमने v की वैल्यू पहले ही निकाल रखी है, तो यहाँ पर v की वैल्यू रख दो, तो ये क्या हो जाएगा आपका f बराबर d upon D T, v कितना है, v है आपके पास d x upon D T, तो इसको आप ऐसे लिख सकते हो d square x upon D T square, या फिर ऐसे लिख सकते हो एक्स डबल डॉट। देखो एक तो ये तरीका हो गया, एक इसका दूसरा पैटर्न और है, उसको हम लिख सकते हैं क्या एफ बराबर, देखो इसको लिख सकते हैं डी, डी इसको लिख सकते हैं डी डी एक्स, अंदर वाला वी को तो D D x upon D T रहने दो, इस वी को तो हमने D x upon D T रहने दिया, इस डी टी को चेंज कर देते हैं D x D x upon D T. Okay, क्या किया हमने, वी की वैल्यू तो एज इट इज रहने दी, डी टी की जगह हमने क्या किया डी, डी एक्स को डिवाइड कर दिया और मल्टीप्लाई कर दिया, तो डी एक्स डी एक्स और डी टी चेंज कर दिया। अब ये क्या हो जाएगा, इसकी वैल्यू कितनी है वी, इसकी वैल्यू कितनी होती है वी, क्योंकि ये भी velocity है और ये भी velocity, दोनों velocity है, तो ये क्या जाएगा आपके पास v d v upon D x, तो ये क्या आ गया v d v upon D x. तो देखो velocity को आप लिख सकते हो d x upon D T, acceleration को दो तरीकों से लिख सकते हो, acceleration को या तो आप एक्स डबल डॉट की फॉर्म में लिख दो या फिर उसको आप लिख सकते हो v d v upon D T. इसमें टी वेरिएबल आ गया और इसमें एक्स, इसमें डिफ्रेंशिएट हो रहा है किसके, एक्स के रिस्पेक्ट में और इसका टी के रिस्पेक्ट में। तो ये जो वैल्यू निकाली है हमने, एक, ये दो और ये वेग की तीन, इन तीनों वैल्यू को आप अच्छे से याद रखना, इन्हीं वैल्यू का आगे हम यूज करेंगे, एग्जाम्पल करेंगे तब, और आगे के जो आर्टिकल हम फाइंड करेंगे उनमें इन सब का यूज होगा, ठीक है। तो ये वैल्यू आ गई, इसी के बेस पर मैं एक आपको क्वेश्चन करा देती हूँ कि तो ये तीनों वैल्यू क्या करना है, इन तीनों वैल्यू को क्वेश्चन चलो हम आगे वाले वीडियो में करेंगे। इन्हीं तीनों वैल्यू को याद रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये तीनों की तीनों। जाते जाते यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने सभी फ्रेंड्स में वीडियो को शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना और उसके पास में जो बेल आइकन है उसको क्लिक ज़रूर करना, क्योंकि आप जितने भी वीडियो अपलोड होते हैं उन सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप उस बेल आइकन को क्लिक करोगे तभी मिलेंगे, अदरवाइज आपके पास नोटिफिकेशन नहीं मिलेंगे वीडियो अपलोड करने पर। तो ऑल पर क्लिक करना बेल आइकन के, क्योंकि उसमें तीन ऑप्शन होते हैं, आप ऑल पे क्लिक करना तभी आपको नोटिफिकेशन, जैसे ही वीडियो अपलोड होगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा तुरंत। तो और आपको पीडीएफ चाहिए तो मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर आप टेलीग्राम चैनल पर जाओगे तो वहाँ पर Collegebook के नाम से सर्च करना, आपको वहाँ पे मेरे चैनल मिल जाएगा, उसको ज्वाइन करना और सारी की सारी पीडीएफ आपको मिल जाएंगी। And thank you for watching.